हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी। तो आज हम बात करने वाले हैं Drishyam-2 movie के बारे में। जैसा कि मूवी को रिलीज किया गया था 18 नवंबर को और आज ये मूवी कई सारे मूवी को पीछे छोड़ते हुए अपने box office पे बहुत अच्छा कलेक्शन कर रही है और साथ ही साथ एक नया रिकॉर्ड कायम कर रही है। जैसा कि मूवी में हमें देखने को मिले थे Ajay devagn, श्रिया सरन, इशिता दत्ता और साथ ही साथ तब्बू, अक्षय खन्ना।
है। Drishyam-2 movie जो कि रीमेक है, इसके बावजूद भी इस मूवी का क्रेज लोगों के बीच में से कम नहीं हो रहा है और साथ ही साथ ये मूवी बहुत अच्छा कलेक्शन भी किए जा रही है। हाल ही में रिलीज हुई भेड़िया, जिसकी वजह से हम लोग को यही लग रहा था कि इस मूवी पे थोड़ा असर देखने को मिलने वाला है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। भेड़िया के रिलीज होने के बावजूद भी Drishyam-2 अच्छी खासी कलेक्शन किए जा रही है। वहीं बात करें तो भेड़िया पे जरूर इफेक्ट पड़ा है Drishyam-2 का।
जैसा कि मूवी में एक्टिंग करते हुए हमें Ajay devagn नजर आए हैं, जिनकी एक्टिंग को काफ़ी ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं। वहीं ये मूवी रीमेक होने के बावजूद जैसा कि इस मूवी का फर्स्ट पार्ट लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था और उसके बाद सेकंड पार्ट भी देखने को मिल रहा है।
हालांकि
हालांकि बात करें तो इस मूवी को रिलीज किया गया था 18 नवंबर को और आज इस मूवी को रिलीज हुए 11 दिन हो गए हैं। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस मूवी को टोटल 11 दिन में कितने सारे कलेक्शन हो गए हैं।
मूवी ने
अपने पहले वीक में ही एक हिस्टोरिकल ट्रेंड किया। बात करें मूवी के 3 दिन के टोटल box office collection की, जो कि 65 करोड़ रहे, वहीं एक वीक में इस मूवी ने 104 करोड़ की कमाई कर ली थी। दूसरे वीक में भी मूवी को काफ़ी अच्छा रिस्पांस देखने को मिला।
थी
हालांकि भेड़िया के रिलीज होने के बावजूद भी मूवी पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा और अच्छी खासी box office देखने को मिली।
देखने
वहीं बात करें आठवें दिन का, तो आठवें दिन का कलेक्शन रहा 7 करोड़ 87 लाख रुपए और वहीं नौवें दिन की बात करें जो कि 14 करोड़ के आंकड़े को छूता हुआ नजर आया। बात करें दसवें दिन की तो 17 करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया।
दिया।
अगर बात करें मूवी के टोटल 10 दिन के नेट कलेक्शन के बारे में कि इस मूवी ने इंडिया में नेट कलेक्शन कितना किया है, तो अब तक इस मूवी ने 144 का आंकड़ा पार कर दिया है। और वहीं बात करें वर्ल्ड वाइड में, तो वर्ल्ड वाइड में 200 करोड़ के आंकड़े को छूता हुआ नजर आ रहा है। आज इस मूवी को रिलीज हुए 11 दिन हो गए हैं और आज भी मूवी की ज़्यादा तक अच्छी खासी ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है।
है।
मॉर्निंग में मूवी की ऑक्यूपेंसी 12% देखने को मिली। वहीं बात करें आफ्टरनून और इवनिंग की, जो कि 18 से 19% की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है। इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये मूवी आज टोटल 7 करोड़ के आंकड़े को छूते हुए नजर आएगी।
है।
वहीं अपना 150 करोड़ का आंकड़ा पूरा कर देगी। 60-65 करोड़ के बजट से बनाई गई Drishyam-2, जिसको कि काफ़ी ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं और साथ ही साथ मूवी का अच्छा खासा box office collection भी देखने को मिल रहा है। इस हिसाब से अगर मूवी ऐसा ही चलता रहा तो माना यही जा रहा है कि मूवी ब्रह्मास्त्रा का भी रिकॉर्ड जल्द ही तोड़ देगी।
रहा है।
हालांकि अभी तो ये मूवी सिर्फ 200 करोड़ के ही आंकड़े को वर्ल्ड वाइड पे छूते हुए नजर आ रही है, लेकिन अगर ऐसे ही इस मूवी को लोग पसंद करते रहें और अच्छा खासा मूवी चलता रहा तो जल्द ये मूवी बहुत सारी मूवी का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। आप सभी ने अगर ये मूवी देख ली है तो आप सभी को कैसी लगी और साथ ही साथ क्या दृश्यम 3 भी आना चाहिए, हमें अपनी राय कमेंट जरूर दीजिएगा।
है।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए cinema with Reeti. वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।
में।
Thank you.